लखनऊ से बड़ी खबर, 16वें दिन भी लेखपालों की हड़ताल जारी है। 75 जिलों में 325 तहसीलों में लेखपालों की हड़ताल जारी है। 8 सूत्री मांगों को लेकर के हड़ताल पर हैं लेखपाल। तो सरकार ने 300 लेखपालों की सेवा दरअसल समाप्त की, उसके बाद विरोध प्रदर्शन लगातार बढ़ता जा रहा है। तो 2500 लेखपाल हो चुके हैं निलंबित। सरकार की कार्रवाई से नहीं डर रहे हैं लेखपाल। तो लेखपालों की हड़ताल से जनता भी साफ तौर पर परेशान नजर आ रही। तो 2500 लेखपाल हो चुके हैं निलंबित। तो 16वें दिन भी लेखपालों की हड़ताल जारी है। 75 जिलों में और 325 तहसीलों में लेखपालों की हड़ताल है। अंदाजा लगाया जा सकता है किस तरीके से काम प्रभावित है। नीरज हमारे साथ, हमारे संवाददाता जुड़ गए। नीरज, आज 16वां दिन है, लेखपालों की हड़ताल जारी है। 75 जिलों में 325 तहसीलों में लेखपालों की हड़ताल है। फिलहाल कुछ समझौते जैसी स्थिति कुछ बनती नजर आ रही है या नहीं?
जी आलोक जी, हम आपको बताना चाहेंगे पिछले 16 दिनों से लेखपालों की हड़ताल चल रही है। 75 जिलों की 325 तहसीलों में 32,000 लेखपाल 8 सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल पर हैं। 300 लेखपालों को की सेवा सरकार ने समाप्त कर दी है। लगभग 25 लेखपाल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी कभी किसी भी दशा में बात बनते हुए नजर नहीं आ रही है। लेखपालों की हड़ताल से जनता बेहद नाराज परेशान है। रेवेन्यू का सारा काम ठप हो गया है। आय, जाति, हैसियत, चरित्र प्रमाण पत्र भी लगभग 7 लाख आवेदन अटके हुए हैं।
जी
कंबल बांटने और अलाव जलाने के भी काम इस समय लगभग ठप हैं। निर्वाचन ड्यूटी में लगे हुए लेखपाल, जो लेखपाल लगे थे उनके हड़ताल से वो भी काम ठप हुआ है। लेकिन अभी भी सरकार की तरफ से कोई भी बातचीत की प्रक्रिया नहीं हो रही, जिससे कि हड़ताल उम्मीद है कि ये नए साल में प्रवेश करेगी। ये 10 दिसंबर 2019 लेखपालों की हड़ताल शुरू हुई थी और अब उम्मीद ये जताई जा रही है कि नए साल में 2020 में प्रवेश कर जाएगी।
जी,
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए। तो सरकार ने 300 लेखपालों की दरअसल सेवा समाप्त की, 2500 लेखपाल हो चुके निलंबित और इसी कार्रवाई से जो लोग हैं वो डरे हुए हैं और लेखपालों की हड़ताल से जनता पूरी तरीके से परेशान है।